malaria क्या होता है और इसके क्या-क्या types होते हैं और यह कैसे फैलता है और इसका हिलाज कैसे करते हैं malaria एक disease होती है , जोकी malaria prazibis के दोपरा होती है, यहें विमारी फीमेल एणवोफिलीज मच्षर की काटने से फैलती है इस बीमारी में सरी का ताफमान अत्यदिक बढ़ जाता है यदि किसी पेसिंट को जब ये बीमारी हो जाती है तो फीवर अत्यदिक आता है टाइपस ओफ मलेरिया पैरसाइट्स मलेरिया पैरसाइट के पिरकार के बारे में जानते हैं ये कितने टाइपस का होता है Malaria Parasite चार टाइप्स का होता है Plasmodium Vibax, Plasmodium Oval, Plasmodium Malaria, Plasmodium Falsiparam पहले टाइप्स की बात कर लेते हैं Plasmodium Vibax, Malaria की यह पिरजाती Asia, North America और Central South America में देखी जाती है टेकिन टाइप्स की बात कर लेते हैं Plasmodium Oval, यह पिरजाती Based Africa में देखी जाती है Plasmodium Malaria की बात कर लेते हैं यह पिरजाती सभी जगे देखी जाती है पर अफिरिका के अंदर यह पिरजाती नहीं देखी जाती है 4 Type की बात कर लेते हैं Plasmodium Falsiparam यह बहुत ही Dangerous होता है यह पिरजाती बहुत ही जल्दी फैलती है यह पिरजाती South Asia और India में देखी जाती है अब बात कर लेते हैं Malaria के Transmission की यह बिमारी कैसे फैलती है यह बिमारी Infected Female Anophilies मच्छर के काटने से फैलती है बात कर लेते हैं Malaria के Lab Diagnosis के बारे में Lab Test कौन से की जाते हैं Malaria का जल्दी पता लगाने के लिए Rapid Card Process का इस्तमाल किया जाता है इसमें Blood की कुछ Drops Rapid Card पर डाली जाती है और 15 या 10 मिनट के बाद जो है आपको Result देखने को मिल सकता है अब बात कर लेते हैं इसके T20 मतलब इलाज के बारे में जा लेते हैं कौन-कौन सी दबाईयां यूज की जाती है फस्ट है Larigo DS इस दबा का उपयोग Malaria के इलाज में किया जाता है डोसिस की अगर बात की जाता है फस्ट डे मतलब फहले दिन सुबह 10 बजे 500 अमजी 2 टेवलेट 1000 अमजी दे सकते हैं अब बात कर लेते हैं इनजेक्शन के बारे में कौन सा इनजेक्शन Malaria में दिया जाता है सबसे की अगर बात की जाता है डोसिस की अगर बात की जाए 1st day मतलब पहले दिन 60 mg BD दिन में दो बार दे सकते हैं 2nd day दूसरे दिन 60 mg OD दिन में एक बार दे सकते हैं 3rd day मतलब तीसरे दिन 60 mg OD दिन में एक बार दे सकते हैं